Hello guys, welcome to you English with Pramod Kumar. प्यारे बच्चों, today we discuss about verb. प्यारे बच्चों, इसके पहले हमने नाउन पढ़ा है, उसके बाद प्रोनाउन मैंने पढ़ा है। आज हम लोग वर्ब देखेंगे। आज की क्लास में वर्ब की डिफिनीशन पढ़ेंगे, एग्जाम्पल देखेंगे, वर्ब के टाइप्स देखेंगे कि वर्ब कितने प्रकार की होती है और Transitive Intransitive verb क्या होती है। आज की क्लास में वर्ब से संबंधित प्रत्येक पॉइंट को जानेंगे। प्यारे बच्चों, आप लोग क्लास को शेयर करें, लाइक करें। प्यारे बच्चों, आप लोग कमेंट अवश्य किया करें। कमेंट एक ऐसा जरिया है जिसके माध्यम से आप लोग मेरा मोटिवेशन बढ़ा सकते हैं। प्यारे बच्चों, ज़्यादा से ज़्यादा क्लास को शेयर करें। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। प्यारे बच्चों, आज का चैप्टर है वर्ब। क्या है वर्ब? वर्ब मीन्स होता है क्रिया। वर्ब मीन्स क्या होता है? क्रिया। अगर आपसे पूछ लिया जाए किसी भी सेंटेंस में सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है, सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट, वर्ब या इनमें से सभी। प्यारे बच्चों, वैसे तो देखा जाए सब्जेक्ट, वर्ब, ऑब्जेक्ट तीनों जरूरी हैं सेंटेंस के लिए, परंतु सबसे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है वर्ब। क्या है? वर्ब। चलिए प्यारे बच्चों, वर्ब। प्यारे बच्चों, यदि आप लोग चाहते हैं कि आप लोगों को होमवर्क मिले, पीडीएफ मिले, तो इसी नाम से टेलीग्राम चैनल है, आप लोग चैनल सर्च करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। इस क्लास की पीडीएफ आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध करा दी जाएगी। आप लोग इसी नाम से टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें।
प्यारे बच्चों, वर्ब क्या पढ़ेंगे आज हम लोग? वर्ब पढ़ेंगे। वर्ब, वर्ब मीन्स होता क्या है? क्रिया। क्या होता है? क्रिया होता है। ओके, क्रिया। डेफिनेशन क्या है? डेफिनेशन मीन्स होता है परिभाषा। डेफिनेशन मीन्स क्या होता है? परिभाषा। परिभाषा देख लेते हैं। A verb is a word that is used to show any action और activity that happens for a purpose. Definition ये है कि क्रिया एक शब्द होती है। क्रिया एक शब्द है जो प्रयोग में लाया जाता है किसी एक्शन को बताने के लिए, किसी एक्टिविटी को दर्शाने के लिए, जो किसी उद्देश्य के लिए कोई एक्टिविटी की जाती है या कोई कार्य किया जाता है। वर्ब के माध्यम से हमको पता चलता है कि सेंटेंस में कौन सा काम चल रहा है, क्या कार्य हो रहा है। सब वर्ब के माध्यम से हम लोग सीखते हैं। या सेंटेंस में वर्ब ही ना हो तो सेंटेंस का कोई सेंस नहीं निकलेगा। प्यारे बच्चों, वंस अगेन डेफिनेशन देखिए। A verb is a word. Verb एक शब्द होता है। That is use to show any action, जो प्रयोग में लाया जाता है किसी भी एक्शन को दर्शाने के लिए, शो करने के लिए, और एक्टिविटी, किसी कार्य को प्रदर्शित करने के लिए। That happens for a purpose, जो किसी उद्देश्य के लिए, किसी लक्ष्य के लिए उस कार्य को किया जाता है। प्यारे बच्चों, डेफिनेशन समझ में आई होगी। A verb is a word that is used to show any action or activity that happens for a purpose. आप लोग क्या करेंगे, इस डेफिनेशन को लिख लेंगे और इसको रटेंगे। रट लीजिए, लाइफ में ये डेफिनेशन की परिभाषा पूछी जाएगी तो आप लोगों को कोई परेशानी नहीं होगी। चलिए, हम लोगों ने परिभाषा देख लिया, कुछ एग्जाम्पल देखते हैं, उसके बाद वर्ब के टाइप्स देखेंगे। सेंटेंस है he goes to school, he goes to school, he goes to school. तो ये गोज, गोज क्या है? वर्ब है। गोज क्या है? वर्ब है। Okay, she cooks the food, ये कुक्स क्या है?
वर्ब। कुक्स क्या है? वर्ब है। प्यारे बच्चों, कुक्स क्या है? वर्ब है। भाई शी कुक्स द फूड, क्या बनाती है? भोजन बनाती है। तो कुक्स मीन्स बनाना, यानी भोजन को पकाना। यहाँ पर काम चल रहा है पकाने का, तो पकाना जो है यहाँ पर एक वर्ब है। उसी तरह पहले सेंटेंस में क्या है? गो। गो मीन्स जाना। जाना क्या है? एक वर्ब है। जाना क्या है? एक वर्ब है। They make a kite. They means वह, मेक मीन्स बनाते हैं, अ काइट एक पतंग, वह एक पतंग बनाते हैं। तो वह क्या बनाते हैं? एक पतंग बनाते हैं। तो बनाना यानी पतंग को बनाना क्या है? एक वर्ब है। क्या है प्यारे बच्चों? एक वर्ब है। यहाँ काम चल रहा है पतंग बनाने का, तो जो पतंग बनाने का जो कार्य चल रहा है वो क्या हो गया? वर्ब हो गया। क्या हो गया? वर्ब। ओके प्यारे बच्चों, समझ में आ रहा है? चलिए नेक्स्ट बढ़ा जाए। प्यारे बच्चों, she laughed. She laughed. She means वह, लाफ्ड माने हंसी, मुस्कुराई, वह हंसी। प्यारे बच्चों, यहाँ पर हंसना जो है एक वर्ब है। हंसना क्या है यहाँ पर? एक वर्ब है। ही स्माइल्ड, वह मुस्कुराया, तो मुस्कुराना यहाँ पर क्या है? एक वर्ब है। मुस्कुराना यहाँ पर क्या है? एक वर्ब है। प्यारे बच्चों, बात समझ में आ रही है? जैसे कि I teach you, I teach you. तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर जो टीच है, I means मैं, टीच मीन्स पढ़ाता हूँ, you means तुम्हें। तो यहाँ पर जो कार्य चल रहा है पढ़ाने का, यहाँ पर जो कार्य हो रहा है पढ़ाने का, तो पढ़ाने का जो कार्य है ये क्या है? एक वर्ब है। टीच मीन्स पढ़ाना, टीच क्या है? एक वर्ब है, क्योंकि मैं कार्य कर रहा हूँ पढ़ाने का। सेंटेंस में वो वर्ड जिससे पता चलता है कि कौन सा कार्य हो रहा है, क्या कार्य चल रहा है, वर्ब कहलाती है। क्या कहलाती है? वर्ब कहलाती है प्यारे बच्चों। जैसा कि मेक क्या है? एक वर्ब है। लाफ क्या है? एक वर्ब है। स्माइल क्या है? एक वर्ब है। प्यारे बच्चों, बात समझ में आई? आगे बढ़ा जाए। ओके प्यारे बच्चों, ध्यान दीजिए। He wrote several plays. He means उसने, रोट मीन्स लिखा, सेवरल माने बहुत ज्यादा, प्लेज मीन्स नाटक। प्लेज मीन्स क्या होता है? नाटक। यहाँ पर प्यारे बच्चों प्लेज मीन्स क्या है? नाटक।
ओके, तो यहाँ पर उसने क्या लिखा? नाटक लिखा। तो यहाँ पर कार्य कौन सा हुआ? लिखने का काम हुआ। तो लिखने का जो कार्य हुआ वो रोट। तो रोट यहाँ पर क्या है? एक वर्ब है। रोट यहाँ पर क्या है? एक वर्ब है, क्योंकि यहाँ पर जो कार्य संपन्न हुआ है वो नाटक लिखने का हुआ है, क्योंकि यहाँ पर नाटक लिखे गए। तो यहाँ पर जो वर्ड आया है रोट, ये क्या है? वर्ब है। ये क्या है? एक वर्ब है। प्यारे बच्चों, they help the poor, they means वह, हेल्प माने मदद करते हैं, the poor, they help the poor, वह गरीब लोगों की मदद करते हैं। तो यहाँ पर कार्य क्या हो रहा है? मदद करना। कार्य यहाँ पर क्या हो रहा है प्यारे बच्चों? मदद करना। तो यहाँ पर जो हेल्प वर्ड है, हेल्प क्या है? एक वर्ब है। हेल्प क्या है? एक वर्ब है, क्योंकि इस सेंटेंस से पता चल रहा है कि वह लोग क्या करते हैं? गरीब लोगों की मदद करते हैं। तो यहाँ पर जो काम हो रहा है मदद करने का, जो मदद करने का काम हो रहा है हेल्प, हेल्प क्या है यहाँ पर? एक वर्ब है। प्यारे बच्चों, सीधे से आप लोगों को याद रखना है कि सेंटेंस में वो वर्ड जो दर्शाता है, जिससे पता चलता है कि कौन सा कार्य हुआ है या कौन सा कार्य हो रहा है या कौन सा कार्य होना है, सब वर्ब कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? वर्ब। प्यारे बच्चों, शी ओपेंड द विंडोज, उसने खिड़कियाँ खोली। शी ओपेंड द विंडोज, तो यहाँ पर कार्य कौन सा हुआ है? खिड़कियों को खोलने का, खिड़कियों को खोलने का। तो यहाँ पर ओपन, ओपन क्या है? एक वर्ब है। ओपन क्या है? एक यहाँ पर वर्ब है। प्यारे बच्चों, बात समझ में आई? आगे बढ़ा जाए। वेरी गुड। प्यारे बच्चों, टाइप्स ऑफ वर्ब देखेंगे कि वर्ब कितने प्रकार के होते हैं, वर्ब कितने प्रकार की होती है। वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है प्यारे बच्चों, चाहे जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो, वर्ब वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। प्यारे बच्चों, चलिए देखते हैं स्लाइड के माध्यम से। प्यारे बच्चों ध्यान दीजिए, एक्शन वर्ब नंबर वन हम क्या देखेंगे? Action verb. Types of verb में पहली वर्ब हम क्या देखेंगे? Action verb. एक्शन वर्ब कौन सी होती है? ध्यान दीजिए, action verb are words. Action verb वह शब्द होते हैं that show what someone और समथिंग is doing. Action verb वह वर्ब होती हैं जिनसे पता चलता है कि क्या हो रहा है, क्या काम चल रहा है, वो एक्शन वर्ब कहलाती हैं। They describe action, they describe action और मूवमेंट। उन वर्ब से पता चलता है कि एक्शन का पता चल रहा है, वो एक्शन को दर्शाती हैं। मूवमेंट एक गति को दर्शाती हैं। मेकिंग सेंटेंसेस, जब सेंटेंस को हम बनाते हैं तो ऐसे पता चलता है कि कोई एक्शन हो रहा है, कोई कार्य हो रहा है। मोर लाइवली एंड इंटरेस्टिंग, जिससे पता चलता है कि कार्य बहुत ही अच्छे तरीके से हो रहा है, इंटरेस्टिंग बहुत रुचिदायक तरीके से हो रहा है। जैसे कि ध्यान दीजिए, the rabbit jumps over the log. Rabbit means खरगोश, जम्प्स मीन्स कूदा, over the log, log means होता है लकड़ी का लट्ठा। खरगोश लकड़ी के लट्ठे के ऊपर से कूदा या छलांग लगाई। तो यहाँ खरगोश ने छलांग लगाई, आपको पता चल रहा है कि यहाँ पर एक्शन किया गया है, क्योंकि जंप मीन्स होता है कूदना, एक्शन, तो जंप मीन्स क्या है, कूदना। यहाँ खरगोश ने एक्शन किया, लकड़ी के लट्ठे के ऊपर से छलांग लगाई। प्यारे बच्चों, तो यहाँ पर जंप करना, छलांग लगाना कैसी वर्ब है, एक्शन वर्ब है। कौन सी वर्ब है प्यारे बच्चों, एक्शन वर्ब है। समझ में आई बात? वंस अगेन, नंबर वन कौन सी वर्ब है, एक्शन वर्ब। एक्शन वर्ब कौन सी होती है? Action verbs are words that show what someone or something is doing. They describe action, movements, making sentences more lively and interesting. यानी इसकी हिंदी है कि एक्शन वर्ब वह वर्ड होते हैं जो किसी सेंटेंस में दर्शाते हैं कि कोई वस्तु चल रही है, कोई वस्तु हो रही है, वो एक्शन को डिस्क्राइब करते हैं, एक्शन की चर्चा करते हैं। मूवमेंट एक गति का बोध होता है। मूवमेंट क्या होता है, गति। उस वर्ब से ऐसा पता चलेगा कि कोई गति हो रही है, कोई एक्शन किया जा रहा है। और सेंटेंस जब आप पढ़ेंगे तो आपको बड़ा ही इंटरेस्टिंग लगेगा। जैसे कि सेंटेंस यहाँ पर लिखा, the rabbit jumps over the log. The rabbit jumps, the rabbit jumps over the logs. खरगोश ने छलांग लगाई लॉग के ऊपर से। लॉग मीन्स लकड़ी का लट्ठा। खरगोश ने लकड़ी के लट्ठे के ऊपर से छलांग लगाई, यानी यहाँ पर एक्शन हुआ है, एक गति हुई है, खरगोश ने गति की है कि लकड़ी के लट्ठे के ऊपर से खरगोश ने क्या लगाई, छलांग लगाई, जंप किया। तो जंप करना एक कैसी वर्ब हो गई प्यारे बच्चों, एक्शन वर्ब हो गई। कौन सी वर्ब हो गई, एक्शन वर्ब हो गई।
प्यारे बच्चों, नेक्स्ट नंबर टू देख लेते हैं। एक मिनट प्यारे बच्चों, लिंकिंग वर्ब नंबर टू हम क्या देखेंगे? लिंकिंग वर्ब। लिंकिंग वर्ब कौन कौन सी होती हैं, ध्यान दीजिए। Linking verbs are special words. Linking verb एक ऐसे महत्वपूर्ण स्पेशल शब्द होते हैं that connect what something is feels like. Link का पता, लिंक मीन्स होता है कनेक्ट करना, जोड़ना, जोड़ने वाली क्रिया, लिंकिंग वर्ब। प्यारे बच्चों, लिंकिंग वर्ब एक ऐसे शब्द होते, एक ऐसी वर्ब होती है जो किसी एक वस्तु को कनेक्ट करती है, जोड़ती है, फील्स लाइक, जैसे कि अनुभव करना। Instead of showing action, action को दिखाने के बजाय लिंकिंग वर्ब में आपको एक्शन देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पर क्या होगा, वर्ब क्या करेगी, वर्ड को कनेक्ट करेगी, जोड़ेगी। जैसे they tell us more about the subject, और सब्जेक्ट के बारे में, कर्ता के बारे में बहुत ही ज़्यादा जानकारी लिंकिंग वर्ब देती है। तो लिंकिंग वर्ब कौन सी हो गई? Linking verbs are special words that connect what something is feel like instead of showing action, they tell us more about the subject. Linking verb एक ऐसी वर्ब होती है जो कनेक्ट करती हैं समथिंग, किसी वस्तु को कनेक्ट करती हैं, जोड़ती हैं, अनुभव कराती हैं एक्शन के अतिरिक्त। इस चीज में एक्शन यानी लिंकिंग वर्ब में आपको एक्शन देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन एक वर्ड को दूसरे वर्ड से क्या करेंगी, कनेक्ट करेंगी। They tell us more about the subject, और लिंकिंग वर्ब के माध्यम से सब्जेक्ट के बारे में कुछ ज़्यादा जानकारी प्राप्त होती है, सब्जेक्ट क्लियर हो जाता है कि सब्जेक्ट कैसा है। सेंटेंस देख लीजिए प्यारे बच्चों, जैसे कि लिखा है the cake is delicious. Cake means cake, chapati, cake is means है, डिलेक्सियस मीन्स स्वादिष्ट। केक कैसा है? स्वादिष्ट है मेरे प्यारे बच्चों। तो ये इज जो यहाँ पर इज एम आर है, इसको लिंकिंग वर्ब बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लिंकिंग वर्ब बोलते हैं, क्योंकि द केक, केक को जोड़ने का काम इज कर रही है। केक कैसा है? डिलेक्सियस मतलब स्वादिष्ट है। केक कैसा है मेरे प्यारे बच्चों? स्वादिष्ट है। तो ये इज जो है केक को डिलेक्सियस से कनेक्ट कर रही है, ये दर्शा रही है कि केक कैसा है, डिलेक्सियस से स्वादिष्ट है। तो प्यारे बच्चों नंबर टू क्या देख लिया? लिंकिंग वर्ब। लिंकिंग वर्ब कौन सी वर्ब होती है? वो वर्ब होती है जो सब्जेक्ट के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन देती है। चलिए नेक्स्ट देखा जाए नंबर थ्री प्यारे बच्चों, हेल्पिंग वर्ब। नंबर थ्री कौन सी है? हेल्पिंग वर्ब। हेल्पिंग वर्ब कौन कौन सी होती है, ध्यान दीजिए। Helping verbs also known as auxiliary verbs are that work together with the main verb in a sentence to express action or state of being. प्यारे बच्चों, हेल्पिंग वर्ब वे प्राथमिक सभी वर्ब होते हैं, जैसे कि एक्सिलरी। एक्सिलरी मीन्स होता है प्राथमिक वर्ब। एक्सिलरी मीन्स क्या होता है? प्राथमिक वर्ब। हेल्पिंग वर्ब वे सभी वर्ब होती हैं जो प्राथमिक हेल्पिंग वर्ब होती हैं, प्राथमिक वर्ब होती हैं। जितनी प्राथमिक वर्ब हैं, is, am, are, has, have, was, were, सब हेल्पिंग वर्ब होती हैं। प्यारे बच्चों, I have, I am happy, I am happy, I am happy. प्यारे बच्चों ध्यान दीजिए, I am happy, मैं खुश हूं। तो यहाँ पर एम क्या है? हेल्पिंग वर्ब है। एम क्या है? हेल्पिंग वर्ब है। वी हैव ए कैट, मेरे पास एक बिल्ली है। प्यारे बच्चों ध्यान दीजिए, मेरे पास क्या है? एक बिल्ली है। तो आई हैव अ कैट, तो हैव यहाँ पर क्या है? हेल्पिंग वर्ब है। प्यारे बच्चों, वह समस्त प्राथमिक वर्ब हेल्पिंग वर्ब के रूप में आती हैं। ध्यान दीजिए, इज कौन कौन सी हो गई, ध्यान दीजिए, is, am, are, was, were, has, have, ये सभी क्या हैं, हेल्पिंग वर्ब हैं प्यारे बच्चों। नंबर फोर देखेंगे मॉडल वर्ब। कौन सी देखेंगे, मॉडल वर्ब देखेंगे प्यारे बच्चों। Modal verbs are special helper. Modal verb जो होती है एक विशेष प्रकार की हेल्पर होती है। वर्ड्स शब्द की, that help us to talk about possibilities. Modal verb special एक हेल्पर होती हैं जो एक शब्द की क्या करती हैं, हेल्प करती हैं, मदद करती हैं पॉसिबिलिटी को बताने के लिए, पॉसिबिलिटी को दर्शाने के लिए। प्यारे बच्चों, मॉडल वर्ब क्या करती है, हेल्प अस, हमारी मदद करती है। टॉक अबाउट, बात करने में, जब बात हम करते हैं तो हमारी पॉसिबिलिटी को दर्शाने में हमारी मदद करती है। एबिलिटीज, अपनी यानी हमारी योग्यताओं को प्रदर्शित करने में मदद करती हैं। एंड परमिशंस, और परमिशन के बारे में मॉडल वर्ब क्या करती हैं, मदद करती हैं। प्यारे बच्चों, they work with other verbs to give more information about what is happening. प्यारे बच्चों ध्यान देना है कि they work, modal verb, they means वह, वह मीन्स मॉडल वर्ब। मॉडल वर्ब जो हैं ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन देती हैं, सूचनाएँ देती हैं कि व्हाट इज हैपनिंग, कि सेंटेंस में क्या घटना चल रही है, क्या घट रहा है। तो ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन देने के लिए, इंफॉर्मेशन सूचनाओं को प्रदर्शित करने का जो कार्य करती हैं वो मॉडल वर्ब करती हैं। कौन सी वर्ब करती हैं? मॉडल वर्ब करती हैं। प्यारे बच्चों, मॉडल वर्ब विशेष प्रकार की एक हेल्पर होते हैं। ध्यान दीजिए, मॉडल वर्ब क्या होते हैं? एक विशेष प्रकार का हेल्पर होते हैं, एक मददगार होते हैं। हेल्पर मीन्स क्या होता है? मददगार, जो मदद करे। एक प्रकार की क्या होती हैं? मदद करती हैं। वर्ड शब्द की, दैट हेल्प अस, जो हमारी मदद करते, वह शब्द जो हमारी मदद करते हैं अपनी पॉसिबिलिटी को बताने के लिए, अपनी योग्यताओं को व्यक्त करने के लिए, अपने परमिशन को दर्शाने के लिए। मॉडल वर्ब क्या करती हैं? हेल्प करती हैं, मदद करती हैं।
और प्यारे बच्चों, they work with other verbs to give more information about what is happening. और मॉडल वर्ब के माध्यम से सेंटेंस में ज़्यादा से ज़्यादा क्या लिखा है, मोर इंफॉर्मेशन, ज़्यादा से ज़्यादा सूचनाएं मॉडल वर्ब देती हैं। व्हाट इज हैपनिंग, कि सेंटेंस में क्या घट रहा है। प्यारे बच्चों ध्यान दीजिए, आई कैन स्विम, सेंटेंस क्या है, आई कैन स्विम, मैं सो सकता हूं। सो नहीं प्यारे बच्चों, स्विम तैर सकता हूं, स्लीप नहीं है, swim. I can swim, swim means होता है तैरना, स्विम मीन्स क्या होता है, तैरना। प्यारे बच्चों जैसे ये पिक्चर है, पिक्चर के माध्यम से समझने का प्रयास कीजिए। ये बच्चा है, बच्चा कह रहा है I can swim, I can swim, मैं तैर सकता हूं। तो इस बच्चे की जो एबिलिटी है वो क्या है, तैरना दर्शा रही है। तो यहाँ पर जो स्विम को ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन देने का कार्य कर रहा है वो कैन कर रहा है। क्या कर रहा है, कैन। तो यहाँ पर कैन क्या हो गया, मॉडल वर्ब हो गया। क्या हो गया, मॉडल वर्ब, क्योंकि आई कैन स्विम, मैं तैर सकता हूँ, मैं तैर सकता हूँ। तो प्यारे बच्चों कैन हो गया मैं एबिलिटी को दर्शाने के लिए, एबिलिटी को एक्सप्रेस करने के लिए कैन यूज होता है प्यारे बच्चों। और परमिशन को दर्शाने के लिए, परमिशन को इंगित करने के लिए मे का यूज किया जाता है। किसका यूज प्यारे बच्चों, मे परमिशन को व्यक्त करने, इंडिकेट करने के लिए मे का यूज किया जाता है। किसका यूज किया जाता है, मे। मे कहां पर यूज करेंगे, जब कोई परमिशन वाली बात होगी। और एबिलिटी, अपनी एबिलिटीज को दिखाने के लिए I can do it, I can fly, I can swim, I can cook, यानी अपनी क्षमता को दर्शाने के लिए कैन यूज करेंगे। क्या यूज करेंगे, कैन यूज करेंगे। परमिशन के लिए you may go, may I come in. Okay प्यारे बच्चों, जब परमिशन वाली बात होगी तो मे यूज करेंगे। जब किसी एबिलिटीज को दर्शाना होगा तो क्या यूज किया जाएगा, कैन। प्यारे बच्चों ये एडिशनल जानकारी आप लोगों को प्राप्त हुई कि मे कहाँ यूज होगा, कैन कहाँ पर यूज होगा। दोनों क्या हैं, मॉडल वर्ब हैं। दोनों क्या हैं, मॉडल वर्ब हैं। ध्यान रखिएगा, कैन का यूज होगा एबिलिटीज को दर्शाने के लिए। I can do it, I can do that, I can teach, I can play, ये सब क्या है, एबिलिटीज है ना आपकी। और परमिशन के लिए क्या यूज करेंगे, मे। क्या यूज करेंगे, मे।
ओके प्यारे बच्चों, तो मॉडल वर्ब हम लोगों ने मॉडल वर्ब देख लिया। मॉडल वर्ब कौन से कौन से होते हैं, ध्यान दीजिए। Will मॉडल वर्ब है, शैल मॉडल वर्ब है, कैन मॉडल वर्ब है, मे मॉडल वर्ब है। प्यारे बच्चों ध्यान दीजिए, आगे बढ़ा जाए, समझ में आया यहाँ तक? प्यारे बच्चों, यदि क्लास को सही से आप वॉच करते हैं तो वर्ब से संबंधित कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी, मैं वादा करता हूं आप लोगों से। बस क्लास को स्किप मत कीजिएगा, देखते जाइए, नोट करते जाइए, टाइम टाइम पर रिवीजन करते जाइए। चलिए प्यारे बच्चों, स्टैटिक वर्ब हो गई और क्या देखा हमने, लिंकिंग वर्ब पढ़ लिया, हेल्पिंग वर्ब पढ़ लिया, मॉडल वर्ब पढ़ लिया। अब हम लोग क्या पढ़ेंगे, transitive, very very most important. कोई भी एग्जाम हो, चाहे टीजीटी का हो या पीजीटी का हो या कोई भी टेट हो, सीटेट हो या यस टेट हो या यूपी टेट हो, Transitive verb और intransitive verb अवश्य पूछी जाती है। प्यारे बच्चों, हिंदी में यही क्वेश्चन आता है, बस भाषा चेंज है। अकर्मक और सकर्मक। प्यारे बच्चों कौन सी? अकर्मक और सकर्मक। प्यारे बच्चों, Transitive verb और intransitive verb. Transitive verb को बोलते हैं सकर्मक। प्यारे बच्चों, Transitive verb को क्या बोलते हैं? सकर्मक। सकर्मक। Intransitive verb को क्या बोलते हैं? अकर्मक। क्या बोलते हैं? अकर्मक। प्यारे बच्चों, Transitive क्या है? सकर्मक है। Transitive verb कौन सी है? अकर्मक है। Very very most important. Okay प्यारे बच्चों, very very most important transitive verb, intransitive verb. प्यारे बच्चों ध्यान दीजिए, हिंदी में पहले आप समझ लीजिए, इंग्लिश में तो आ, आप लोगों को हम बताएंगे, थोड़ा हिंदी में समझ लीजिए। सकर्मक वर्ब कौन सी होती है? सकर्मक वर्ब हर वो वर्ब होती है जिसका प्रभाव सीधे कर, कर्म पर पड़ता है। किस पर पड़ता है? कर्म पर पड़ता है, यानी ऑब्जेक्ट पर पड़ता है। किस पर पड़ता है? ऑब्जेक्ट। प्यारे बच्चों, Transitive verb कौन सी होगी?
जिसका प्रभाव सीधा कहाँ दिखेगा? कर्म पर दिखेगा, ऑब्जेक्ट पर दिखेगा। प्यारे बच्चों, अकर्मक कौन सी वर्ब होगी जिसका प्रभाव सीधे कहाँ दिखता है? सब्जेक्ट पर दिखता है, कर्ता पर दिखता है। प्यारे बच्चों, इंग्लिश में देख लेते हैं Transitive verb क्या होती है। Transitive verb डेफिनेशन देख लीजिए प्यारे बच्चों, ध्यान दीजिए। A transitive verb is a type of action verb. Transitive verb एक प्रकार के एक्शन वर्ब है। कैसी वर्ब है? एक्शन वर्ब है। Transitive verb सकर्मक क्रिया। सकर्मक क्रिया एक प्रकार की एक्शन क्रिया होती है। That requires one or more object. Transitive verb के बाद जस्ट ऑब्जेक्ट की आवश्यकता होती है। किसकी आवश्यकता होती है? ऑब्जेक्ट। सीधी सी बात प्यारे बच्चों ध्यान रखना, Transitive verb के बाद डायरेक्ट ऑब्जेक्ट आएगा। क्या आएगा? डायरेक्ट ऑब्जेक्ट आएगा प्यारे बच्चों। Transitive intransitive verb में क्या होती है? इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, यानी intransitive verb में डायरेक्ट ऑब्जेक्ट नहीं आता है, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट आता है। चलिए प्यारे बच्चों पहले Transitive देख लेते हैं, आप कंफ्यूज, आप लोगों को कंफ्यूजन हो जाएगा, ध्यान दीजिए। Transitive verb is a type of action. Transitive verb एक प्रकार का एक्शन होती है, एक प्रकार का क्या होती है? एक्शन क्रिया होती है। That requires one or more object to complete its meaning in a sentence. परिभाषा क्या कहती है? Transitive verb एक प्रकार की एक्शन वर्ब है जिसको रिक्वायर्स होती है, आवश्यकता होती है एक या ज़्यादा ऑब्जेक्ट की, यानी कर्म की। Complete its meaning in a sentence, किसी भी वाक्य में, किसी भी सेंटेंस में अपनी मीनिंग को कंप्लीट करने के लिए एक ऑब्जेक्ट की जरूरत होती है, उसको बोलेंगे Transitive verb. क्या बोलेंगे? Transitive verb बोलेंगे। Transitive verb कौन सी होगी? जिसको अपनी मीनिंग कंप्लीट करने के लिए एक ऑब्जेक्ट की जरूरत होती है, एक ऑब्जेक्ट की आवश्यकता होती है प्यारे बच्चों। Example, she ate the cookie, उसने खाया। प्यारे बच्चों, यदि आप एग्जाम में जाते हैं, आपको ढूंढना है कि कौन सी Transitive verb है, कौन सी intransitive verb है, तो प्यारे बच्चों सीधा सा आप क्वेश्चन करिएगा व्हाट।
उस सेंटेंस में आप लोग वाट लगा देना। वाट, वाट मीन्स क्या। यदि क्या का आंसर मिल गया, यदि क्या का आंसर मिल गया तो वो Transitive verb होगी। कौन सी वर्ब होगी? Transitive verb होगी। ये मेरी अपनी ट्रिक है प्यारे बच्चों। Transitive verb को कैसे फाइंड आउट करेंगे? सेंटेंस में हम क्या यूज करेंगे? वाट। वाट मीन्स क्या। यदि हमने क्या यूज कर दिया, क्या का हमको आंसर मिल गया, पक्का वो Transitive verb होगी। प्यारे बच्चों ध्यान दीजिए, सी एट आ कुकी, उसने एक कुकी खाई, तो उसने खाई, वाट क्या खाई? आंसर आ गया cookie. He wrote, he wrote a story, he wrote a story, he means उसने, रोट मीन्स लिखी, वाट उसने क्या लिखा भाई, वाट, वाट का जवाब क्या आ रहा है? स्टोरी। उसने क्या लिखी? एक स्टोरी लिखी। भाई उसने क्या लिखा? एक स्टोरी लिखी, एक कहानी लिखी। तो प्यारे बच्चों जो रोट का प्रभाव पड़ रहा है डायरेक्ट कहाँ आ रहा है? ऑब्जेक्ट पर। आपको ध्यान देना है Transitive verb में सीधा प्रभाव कहाँ दिखेगा? ऑब्जेक्ट पर दिखेगा। ऑब्जेक्ट बोले तो कर्म, सीधा कहाँ दिखेगा? कर्म पर दिखेगा। इसलिए इसको बोला जाता है सकर्मक। क्या बोला जाता है? सकर्मक। प्यारे बच्चों सिर्फ भाषा चेंज है, बाकी जो हिंदी में है वही इंग्लिश में है, बस भाषा चेंज है। प्यारे बच्चों जिन बच्चों को सकर्मक अकर्मक क्रिया में कोई प्रॉब्लम है, Transitive intransitive, ये लेक्चर उनके लिए रामबाण है, पैनासिया है। यदि आप ये लेक्चर देखते हैं, कोई भी एग्जाम देने जाएं आप, Transitive intransitive संबंधित आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा यदि आप सही से लेक्चर सुनते हैं, देखते हैं। प्यारे बच्चों जैसे कि मैं सेंटेंस लिख दूं, I teach Hindi, I teach मैं पढ़ाता हूं, वाट क्या, क्या का जवाब क्या है? हिंदी। क्या आया? हिंदी। प्यारे बच्चों Transitive verb समझ में आई? Any problem? Okay प्यारे बच्चों न-, अगला सेंटेंस देख लीजिए।
She runs. प्यारे बच्चों इसको सी रन्स, वह दौड़ती है। बताइए Transitive है कि intransitive सेंटेंस है? बो-, बोलिए। वह दौड़ती है, वाट लगाओ वाट, वह दौड़ती है, रन्स दौड़ती, क्या क्या दौड़ती है? आंसर मिला, क्या दौड़ती है? नहीं मिला ना, तो क्या है ये? Intransitive verb है। कौन सी है? Intransitive verb है प्यारे बच्चों, ध्यान में रखिएगा। अगला वाक्य देख लेते हैं। ही किल्ड अ स्नेक। प्यारे बच्चों, हे मीन्स उसने, किल्ड मीन्स मार डाला, आ स्नेक एक सर्प, उसने एक सर्प मार डाला। कैसे पहचानेंगे Transitive verb है? तो क्या यूज करेंगे? वाट। क्या यूज करेंगे? वाट। यदि वाट का आंसर मिल गया, अपनी ट्रिक है प्यारे बच्चों, वाट का यदि हमने वाट यूज किया, वाट का आंसर मिल गया तो transitive verb. He killed a snake, उसने मार डाला, क्या मार डाला? आ स्नेक। तत्काल फौरन आंसर आता है वाट, क्या मार डाला? सर्प मार डाला। प्यारे बच्चों क्या मार डाला? सर्प मार डाला। ओके, चलिए प्यारे बच्चों, इसके बिल्कुल अपोजिट है, उल्टा है intransitive verb. ध्यान दीजिए, यदि आपको कोई दिक्कत हो रही है तो Transitive intransitive verb को दो से तीन बार लेक्चर देखिएगा, सब समझ में आ जाएगा। Intransitive verb, इसको क्या बोलेंगे? अकर्मक। क्या बोलेंगे? अकर्मक। Transitive में क्या होता है? सीधा प्रभाव ऑब्जेक्ट पर पड़ता है। Intransitive में क्या होगा? सीधा प्रभाव कहाँ पड़ेगा? सब्जेक्ट पर। कहाँ पड़ेगा प्यारे बच्चों? सब्जेक्ट पर। ध्यान दीजिए, an intransitive verb is an action verb. Intransitive भी एक प्रकार की एक्शन वर्ब होती है। चलिए भाई, कोई डिफरेंस नहीं। Transitive verb भी एक्शन वर्ब होती है एक प्रकार की, intransitive भी एक प्रकार की एक्शन वर्ब होती है। Okay, that does not require a direct object. Intransitive verb को डायरेक्ट ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं होती है, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट आता है। Intransitive verb में सीधे डायरेक्ट ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं होती है। To complete its meaning in sentence, किसी भी वाक्य में, किसी भी सेंटेंस में intransitive verb को अपनी मीनिंग को कंप्लीट करने के लिए सीधे ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं होती है। ओके प्यारे बच्चों, कैसे पहचानेंगे? यदि वाट हमने लगाया, वाट का जवाब नहीं आया, आंसर हमको नहीं मिला, तो intransitive verb होगी। प्यारे बच्चों एग्जाम्पल देख लीजिए, she laughed, वह हंसी, क्या लगा देंगे? वाट। देखो बच्ची हंस रही है, ये एक गर्ल क्या है, ये हंस रही है, वह हंसी, वाट, क्या हंसी, आंसर मिला? कहोगे सर जी नहीं, तो क्या है ये? Intransitive verb है। दे स्लेप्ट, वे सो गए, क्या क्या सो गए, कुछ आंसर मिला? नहीं मिला ना, तो दे स्लेप्ट, वे सो गए, intransitive, क्या है? Intransitive. प्यारे बच्चों बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है transitive verb and intransitive verb, very very most है, जो कई एग्जाम में यहां से क्वेश्चन आता है तो आता ही है। प्यारे बच्चों transitive verb intransitive verb समझ में आई? एनी प्रॉब्लम? प्यारे बच्चों वंस अगेन transitive verb को क्या, transitive verb को क्या बोलेंगे? सकर्मक। क्या बोलेंगे? सकर्मक। Intransitive को क्या बोलेंगे? अकर्मक। सीधा आप क्या बताएंगे? Transitive verb में डायरेक्ट ऑब्जेक्ट आता है, यानी transitive verb को अपनी मीनिंग को कंप्लीट करने के लिए सीधे ऑब्जेक्ट की जरूरत होती है, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट आता है। Intransitive verb कौन सी वर्ब होती है जिसको अपनी मीनिंग को कंप्लीट करने के लिए डायरेक्ट ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं होती है। चलिए आगे बढ़ा जाए। प्यारे बच्चों ध्यान दीजिए, यदि आपको कोई दिक्कत रह गई है ध्यान दीजिए। The power of transitive verb, transitive verb का पावर देखेंगे। क्वेश्चन बनता है कई एग्जाम में कि what is a transitive verb, सकर्मक क्रिया कौन सी होती है। ध्यान दीजिए प्यारे बच्चों, a transitive verb is a verb, सकर्मक क्रिया एक ऐसी क्रिया होती है that requires an object to complete its meaning, जिसको अपनी मीनिंग को कंप्लीट करने के लिए सीधे ऑब्जेक्ट की जरूरत पड़ती है। इन अदर वर्ड, दूसरे शब्द में आप कह लीजिए, it needs to be followed by a noun और प्रोनाउन टू मेक सेंस। प्यारे बच्चों दूसरे शब्द में कह लीजिए, सकर्मक क्रिया को, transitive verb को एक नाउन और प्रोनाउन की आवश्यकता पड़ती है अपना एक सेंस बताने के लिए कि उस वर्ब का एक सेंस बने, एक मीनिंग बने। उस मीनिंग को कंप्लीट करने के लिए नाउन या प्रोनाउन की आवश्यकता पड़ती है। प्यारे बच्चों, here are some common transitive verbs might use in your everyday conversation. यहाँ पर कुछ ऐसे Transitive verb दी गई हैं जिसको आप डेली यूज में आप प्रयोग कर सकते हैं। ध्यान दीजिए। चलिए भाई, आज के बाद कोई एग्जाम में यदि आप जाते हैं तो Transitive Intransitive verb आपको परेशान नहीं करेंगी। ध्यान दीजिए, वर्ब क्या है? ईट। ईट मीन्स खाया, यानी खाता। क्या खाया? फूड। फूड मीन्स भोजन, यानी ईट जो है अपने बाद फूड ले, यानी फूड ऑब्जेक्ट की जरूरत है। सेंटेंस देख लीजिए, I ate a pizza for dinner. Pizza, I ate, मैंने क्या खाया भैया? पिज्जा। वही ट्रिक, वाट लगाइए, वाट आप लगाएंगे आंसर मिलेगा Transitive verb. कौन सी वर्ब? Transitive verb. प्यारे बच्चों, आई एट पिज्जा, क्या खाया? पिज्जा। तो एट क्या है? Transitive verb है। I watch great movie last night, पिछली रात मैंने एक मूवी देखी। क्या देखी? बहुत अच्छी मूवी देखी। देखना क्या है? Transitive verb. वाट लगाइए, क्या देखा? तो बताओगे सर जी टीवी शो देखा या फिर मूवी देखी। ओके, Transitive verb है ये। रीड मीन्स पढ़ना। क्या पढ़ना? बुक पढ़ना या कोई आर्टिकल पढ़ना। बुक पढ़ना या आर्टिकल पढ़ना। सेंटेंस देख लीजिए, she read an interesting article this morning. वह इस सुबह एक बहुत ही रुचिदायक आर्टिकल पढ़ता है। तो पढ़ना क्या है? एक Transitive verb है। भाई रीड पढ़ता है, वाट क्या पढ़ता है? बुक पढ़ता है या फिर आर्टिकल पढ़ता है। ओके, नेक्स्ट, बाय मीन्स खरीदना। क्या खरीदना? प्रोडक्ट। कोई जब खरीदेंगे तो कोई प्रोडक्ट तो आप खरीदेंगे। बाय मीन्स मैं, मैं बोल दूं आई बॉट ए पेन, मैंने एक पेन खरीदा। तो बाई क्या है? Transitive verb है। He bought a new laptop for work, उसने खरीदा। क्या खरीदा? एक न्यू, एक नया लैपटॉप खरीदा। क्या खरीदा? एक नया लैपटॉप खरीदा फॉर वर्क, कार्य करने के लिए। प्यारे बच्चों, तो बाई क्या है? Transitive verb है।
लव, प्रेम करना, पर्सन और थिंग, या तो किसी पर्सन से आप प्रेम करेंगे या किसी वस्तु से करेंगे। They love their new puppy so much. Puppy means क्या होता है? पिल्ला। वह अपने नए पिल्ले से बहुत प्यार करते हैं। चलिए, प्ले मीन्स खेलना। क्या खेलना? कोई गेम खेलना, इंस्ट्रूमेंट खेलना, स्पोर्ट खेलना, बॉल खेलना। प्यारे बच्चों, सेंटेंस देख लीजिए। We played basketball at the park. हमने पार्क में बास्केटबॉल खेला। तो वाट लगाइए, वाट। जब वाट यूज करेंगे तो क्या का जवाब क्या है? हमने क्या खेला? बास्केटबॉल। ऑब्जेक्ट क्या निकल करके आ गया? बास्केटबॉल। ओके प्यारे बच्चों, ये Transitive verb है। यूज मीन्स प्रयोग करना, टूल का या ऑब्जेक्ट का। He she used a hammer to fix the shelf. Hammer, hammer, hammer नहीं, यहाँ पर हैमर है। प्यारे बच्चों, हैमर यहाँ पर, हैमर जो है जो गीले बालों को सुखाने के लिए काम में लाया जाता है, हैमर उसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हैमर। ओके, राइट मीन्स लिखना। क्या लिखा? मैसेज लिखा या लेटर लिखा। बोल दीजिए आप कि वह लिख रहा है, तो कोई पूछ लेगा क्या लिख रहा है? लेटर लिख रहा है कि मैसेज लिख रहा है। प्यारे बच्चों, he wrote a heartfelt letter to his friend. उसने अपने दोस्त को एक दिल में छूने वाला पत्र लिखा। अपने दोस्त को क्या लिखा? लेटर लिखा। क्या लिखा प्यारे बच्चों? लेटर। तो राइट कैसी वर्ब है? Transitive verb है। बात समझ में आई प्यारे बच्चों? Intransitive देख लेते हैं। Intransitive verb, intransitive verb कौन सी होती है? Intransitive verb does not take direct object. Intransitive verb को डायरेक्ट ऑब्जेक्ट की आवश्यकता नहीं होती है। That is action does not transfer to someone something. उसका एक्शन किसी वस्तु पर, किसी व्यक्ति पर ट्रांसफर नहीं होता है। You can not direct the action of an intransitive verb. आप एक्शन नहीं डाल सकते Intransitive verb. प्यारे बच्चों, अकर्मक क्रिया है, ध्यान दीजिए। प्यारे बच्चों, यदि आपको क्लास अच्छी लगे तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आज की क्लास बहुत हुंदा क्लास है प्यारे बच्चों। Intransitive verb, अराइव, अराइव मीन्स पहुंचना। क्या पहुंचना? आंसर मिला नहीं। देखिए ए बॉय, ए बॉय क्या कर रहा है प्यारे बच्चों? ये हंस रहा है। आई लाफ्ड आउट, मैं हंसता गया, हंसता गया और हंसता गया। तो हंसना क्या है? Intransitive verb है प्यारे बच्चों। शी स्लेप्ट साउंडली, वह सोती है खर्राटे लेकर के। कैसे सोती है? खर्राटे लेकर के। क्या सोती है? आंसर मिला क्या का? नहीं मिला ना। The lamp went out, lamp बुझ गया। लैंप बेंट आउट, लैंप क्या हो गया? बुझ गया। क्या गया? बुझ गया। कोई ऑब्जेक्ट मिला? कोई आंसर मिला? नहीं मिला ना। ओके। डिपार्ट में प्रस्थान करना। क्या प्रस्थान करना? आंसर मिला? नहीं मिल पा रहा है। क्राई, क्राई मीन्स होता है रोना। क्राई मीन्स क्या होता है? रोना। क्या रोया? प्यारे बच्चों बात समझ में आ रही होगी, ध्यान दीजिए। गो मीन्स जाना। ही गो, ही गोज, ही गोज वह जाता है। क्या जाता है? गो कैसी है? Intransitive verb है। ग्रो कैसी है? Intransitive. जंप क्या है? Intransitive. मेक क्या है? Intransitive. अकर, जितनी मीनिंग दी गई है प्यारे बच्चों सब Intransitive verb है। ओके, इनको आप लिख लीजिए और रट लीजिए। सेंटेंस देखते हैं प्यारे बच्चों। आई एम हैप्पी टुडे, मैं आज बहुत खुश हूँ। आई एम हैप्पी टुडे, मैं आज खुश हूँ। वाट, क्या? जवाब मिला? वाट का नहीं मिला। आई ब्रीदेड, मैंने सांस ली। आई ब्रीदेड, मैंने क्या ली? सांस ली। ऑब्जेक्ट मिल रहा है यहाँ पर? नहीं मिल रहा है, यानी इस वर्ब का प्रभाव ऑब्जेक्ट पर नहीं पड़ रहा है। आई ब्रीद, मैंने सांस ली। भाई सांस लेने का काम किसने किया? आई ने किया। आई यहाँ पर क्या है? सब्जेक्ट है। आई यहाँ पर क्या है? सब्जेक्ट है। द फायर बर्नड ब्राइटली, आग जल रही, आग जली। तो क्या जली? आग, फायर। तो सीधा इस वर्ब का प्रभाव कहाँ पड़ रहा है? सब्जेक्ट पर पड़ रहा है। The man walked down the street, आदमी टहलता हुआ गली में चला गया। तो कौन टहलता हुआ गया? आदमी गया। तो सीधा वॉक डाउन का प्रभाव कहाँ पड़ रहा है? मैन पर। ही स्लेप्ट, वह सो गया। कौन सो गया? वह, यानी स्लेप्ट, स्लेप्ट का सीधा प्रभाव कहाँ पड़ रहा है? ही पर पड़ रहा है। The dog is running around outside, कुत्ता जो है बाहर इधर उधर दौड़ रहा है, रनिंग कर रहा है। तो रनिंग, रनिंग मीन्स दौड़ रहा है। तो दौड़ रहा, कौन दौड़ रहा है? कुत्ता दौड़ रहा है। तो यहाँ पर रनिंग का सीधा प्रभाव कहाँ पड़ रहा है? डॉग पर। प्यारे बच्चों ध्यान रखना है, Intransitive verb का सीधा प्रभाव कहाँ पड़ेगा? सब्जेक्ट पर। Intransitive verb का सीधा प्रभाव कहाँ पड़ेगा? सब्जेक्ट पर। ओके, और Transitive verb का सीधा प्रभाव कहाँ पड़ेगा? ऑब्जेक्ट पर। Okay, baby sleeps all day, पूरा दिन बच्चा सोता है। तो कौन सोता है? बच्चा सोता है ना, तो सीधा सोने का प्रभाव कहाँ पड़ रहा है? बच्चे पर पड़ रहा है। Okay, I like to eat, मुझे खाना पसंद है पॉपकॉर्न। ओके, किसको पसंद है? मुझे। प्यारे बच्चों, this plant has grown two feet, ये पौधा ग्राउंड हुआ यानी बढ़ा है, वृद्धि हुई है टू फीट की। किसकी वृद्धि हुई है? पौधे की। ओके, यानी सीधा ग्राउंड का प्रभाव कहाँ पड़ रहा है? प्लांट पर, सब्जेक्ट पर पड़ रहा है। प्यारे बच्चों, जब वर्ब का सीधा प्रभाव कहाँ दिखेगा? सब्जेक्ट पर, तो वो Intransitive verb होगी। जब वर्ब का प्रभाव कहाँ दिखेगा? ऑब्जेक्ट पर, तो कौन सी वर्ब होगी? Transitive verb होगी। प्यारे बच्चों आगे बढ़ा जाए। प्यारे बच्चों, finite verb, non finite verb देख लेते हैं। प्यारे बच्चों, आज की क्लास बहुत ही अच्छी है। Finite verb, non finite verb. Finite verb कौन सी होती है, non finite verb कौन सी होती है? बस प्यारे बच्चों दस मिनट और की चैप्टर पूरा हो जाएगा। प्यारे बच्चों, जब मैं आप लोगों को पढ़ा सकता हूँ एक घंटे तक, तो आप लोग इसको पढ़ क्यों नहीं सकते हैं? फ्री में मिल रहा है ना, इसलिए। डेफिनीशन, यूजेज, परिभाषा देखते हैं। Act as the main verb. Finite verb कौन सा कार्य करेगी? मेन वर्ब की तरह काम करेगी। कैसे काम करेगी? मुख्य क्रिया की तरह। Finite verb काम करती है, कार्य करती है मुख्य क्रिया की तरह, मुख्य क्रिया की तरह कार्य करती है। कौन? Finite verb. Okay, Can be change according to noun. और प्यारे बच्चों, इसकी सबसे बड़ी पहचान ये है कि Finite वर्ब जो होती है नाउन प्रोनाउन के हिसाब से चेंज हो जाती है। आई बात समझ में? आज आप सीख लेंगे finite verb, non finite verb. प्यारे बच्चों, Finite वर्ब क्या होगी? प्रोनाउन के अनुसार, नाउन के अनुसार वो चेंज हो जाती है और मेन वर्ब की तरह कार्य करेगी। जैसे ध्यान दीजिए, use only in present and past tense. Finite verb का जो प्रयोग होता है वो प्रेजेंट टेंस, कौन सा टेंस? प्रेजेंट टेंस और पास्ट टेंस। Finite वर्ब का यूज कहाँ कहाँ होता है? प्रेजेंट टेंस में होता है और पास्ट टेंस में होता है। प्यारे बच्चों, फ्यूचर टेंस में इसका यूज नहीं होता है। Okay, can be indicate passive और एक्टिव वॉइस। प्यारे बच्चों, Finite वर्ब का प्रयोग कहाँ कहाँ हो सकता है? एक्टिव वॉइस में होता है और पैसिव वॉइस में होता है। And also of number, singular और प्लूरल। सिंगुलर नंबर में और प्लूरल नंबर में जिस वर्ब का हम यूज करते हैं उसको बोलते हैं Finite वर्ब। और Finite वर्ब जो है वो अपने नाउन के हिसाब से बदलती रहती है। प्यारे बच्चों, Finite वर्ब का यूज कहाँ कहाँ होता है? प्रेजेंट टेंस में होता है प्यारे बच्चों, पास्ट टेंस में होता है। ओके प्यारे बच्चों, सी वॉक्स होम, ध्यान दीजिए कौन सी Finite वर्ब होती है? एक मिनट ध्यान दीजिए, हमने लिख दिया he goes to school, he goes to school. तो यहाँ पर जो गोज है ये कैसी वर्ब है? Finite है। ध्यान दीजिए, यही सेंटेंस है, they go to school, they go to school. प्यारे बच्चों, यहाँ पर सब्जेक्ट सिंगुलर है, यानी यहाँ पर प्रोनाउन कैसा है? सिंगुलर है। तो यहाँ पर वर्ब देखिए सिंगुलर लगी है ना, और यहाँ पर देखिए सब्जेक्ट कैसा है? प्लूरल है। तो यहाँ पर ये वर्ब चेंज हो गई। ये वर्ब जो होती है अपने नाउन प्रोनाउन के हिसाब से बदल जाती है। प्यारे बच्चों, यहाँ पर जो ये सब्जेक्ट है प्लूरल है, तो यहाँ पर वर्ब कैसी लगी है? प्लूरल है प्यारे बच्चों। इसलिए प्यारे बच्चों नोट करिए, बात समझ में आई? Finite वर्ब कौन सी होती है? वंस अगेन ध्यान दीजिए, आप लोग पहली बार पढ़ रहे होंगे Finite और non finite. Definition, finite verb क्या होती है? मेन वर्ब की तरह कार्य करती है, मेन वर्ब मुख्य क्रिया की तरह से कार्य करती है और according to subject noun, noun के अनुसार चेंज होती रहती है। अभी आपको मैंने सेंटेंस बना करके भी दिखाया, जैसे ही वॉक्स, वह टहलता है, the children, the children walk. प्यारे बच्चों वह टहलता है, वह यहाँ पर कैसा है? सिंगुलर है, तो वर्ब कैसी हो गई? सिंगुलर। प्यारे बच्चों यहाँ पर क्या है? चिल्ड्रेन वॉक, बच्चे टहलते हैं, तो बच्चे यहाँ पर प्लूरल हैं, तो ब-, प्यारे बच्चों यहाँ पर Finite वर्ब कैसी लगी है? प्लूरल लगी। सीधी सी बात आप याद रखिएगा, Finite वर्ब जो है वो नाउन के हिसाब से, प्रोनाउन के हिसाब से बदलती रहती है, जैसा नाउन होगा वैसी Finite वर्ब लगेगी। इसी को आगे जब कंपटीशन लेवल में आप जाएंगे इसी को बोलते हैं सब्जेक्ट एग्रीमेंट। कुछ दिन में अभी आपको मैं सब्जेक्ट पढ़ाऊंगा, जिस टॉपिक होगा सब्जेक्ट एग्रीमेंट। आप लोग क्लास वॉच करते रहिए। यदि ग्रामर में आप वीक हैं तो ये चैनल आपके लिए पैनासिया है, रामबाण है। आप पढ़ते रहिए, नोट्स बनाते जाइए प्यारे बच्चों। चलिए non finite verb देख लेते हैं। हमने Finite वर्ब देख लिया, non finite verb देख लेते हैं। Can not be main verb, ये मेन वर्ब नहीं हो सकती है, ये मेन वर्ब नहीं हो सकती है, यानी non finite verb जो होती है वो मेन वर्ब नहीं होती है। सीधी सी बात, finite verb main verb, finite verb main verb, non finite verb main verb नहीं होती है। As they do not talk about action, और non finite verb action के बारे में भी बात नहीं करती है। Non finite verb जो होती है एक्शन के बारे में भी बात नहीं करती है, कोई एक्शन नहीं शो करती है। That is being performed by the subject और नाउन। और प्यारे बच्चों non finite verb वो वर्ब होती है जो नाउन और प्रोनाउन के हिसाब से उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है।
Do not indicate any tense. Non finite verb ये नहीं बताती कि कौन सा टेंस है। Finite वर्ब आपको बताएगी प्रेजेंट टेंस है कि पास्ट टेंस, याद रखेगा। एग्जाम में पूछेगा finite tense, sorry finite verb का यूज हम कहाँ कहाँ कर सकते हैं, तो सीधा सा जवाब आना चाहिए प्रेजेंट टेंस और past tense. Non finite verb क्या होती है, प्रश्न पूछ लेगा कि non finite verb का यूज हम किस टेंस में कर सकते हैं, तो प्यारे से बच्चों किसी भी टेंस में नहीं। Do not indicate any tense. Non finite verb से हमसे, हमको पता नहीं चलेगा कि कौन सा टेंस है, लेकिन Finite verb से हमको पता चल जाएगा कि प्रेजेंट टेंस है कि पास्ट टेंस है। यूज्ड नाउन्स, एडवर्ब, एडजेक्टिव, जैसे कि प्रयोग होता है नाउन, एडवर्ब, क्रिया विशेषण, एडजेक्टिव और विशेषण। Use to form non finite clauses which are simply used, used to form non finite clauses which are simply depend, depend, dependent clauses that use non finite verb. प्यारे बच्चों सीधे से याद रखना है, non finite verb जो होती है सीधे एक क्लॉजेज को जोड़ती है। ओके प्यारे बच्चों, समझ में आई बात? प्यारे बच्चों ध्यान दीजिए, Non finite verb कितने प्रकार की होती है? Non finite verb को ही जिरंड बोलते हैं, इन्फिनेटिव बोलते हैं, पार्टिसिपल बोलते हैं। प्यारे बच्चों बात समझ में आई? Non finite verb को ही क्या बोलेंगे? जिरंड बोलेंगे। जिरंड को ही वर्बल नाउन कहा जाता है। इन्फिनेटिव बोलेंगे, पार्टिसिपल बोलेंगे। यदि आपसे पूछ ले कि Non finite verb कितने प्रकार की होती है, तो सीधा सा जवाब देंगे थ्री टाइप्स। कितने प्रकार की? Three types. Number one gerund, number two infinitive, number three participle. Gerund क्या होती है? Do you, do you fancy going. प्यारे बच्चों ध्यान रखना है, जब वर्ब में, जब वर्ब में आईएनजी लगा हो, वर्ब का आईएनजी फॉर्म, सीधा से याद रखना, वर्ब का आईएनजी फॉर्म, वर्ब का आईएनजी फॉर्म, कौन सा फॉर्म? ING form. ओके, वर्ब का आईएनजी फॉर्म जब सब्जेक्ट का कार्य करता है तो उसको बोलते हैं जिरंड। क्या बोलते हैं? जिरंड। जैसे गोइंग, यहाँ पर लिखा गोइंग आउट, बाहर जाना, गोइंग आउट, तो यहाँ पर गोइंग क्या है? जिरंड है। गोइंग क्या है? जिरंड है। क्या याद रखना है? वर्ब का आईएनजी फॉर्म जब सब्जेक्ट का कार्य करता है या ऑब्जेक्ट का कार्य करता है उसको जिरंड बोलते हैं। जैसे आई लाइक स्विमिंग, मुझे तैरना पसंद है। प्यारे बच्चों, स्विम क्या है? एक वर्ब है। स्विम क्या है प्यारे बच्चों? एक वर्ब है। स्विम होता है तैरना। ओके, तैरना। प्यारे बच्चों, स्विमिंग सीधा से याद रखना है कि वर्ब में आईएनजी लगा करके क्या बना दें? एक नाउन या प्रोनाउन। प्यारे बच्चों, जैसे स्विमिंग तैरना, ING form. We enjoyed their singing, हमने इंजॉय किया उनके सिंगिंग का। सिंगिंग मीन्स गाना। ओके, सिंगिंग मीन्स गाना। प्यारे बच्चों, इन्फिनेटिव क्या होता है? I decided not to go to New York. प्यारे बच्चों, इन्फिनेटिव क्या होता है? बगैर आईएनजी का फॉर्म। इन्फिनेटिव क्या होता है? वर्ब ही होगी लेकिन आईएनजी फॉर्म में नहीं होगी। ओके प्यारे बच्चों, पार्टिसिपल क्या होता है? प्यारे बच्चों, इसको आप समझ लीजिए, इसका ज़्यादा दिक्कत होगी इसका मैं पार्ट टू दे दूंगा, जिसमें finite, infinite, gerund, infinitive, participle की हम विधिवत चर्चा कर लेंगे। या ज़्यादा चर्चा करेंगे तो क्लास लेक्चर बहुत ही लंबा हो जाएगा, वैसे ही एक घंटे की क्लास हो गई। पार्टिसिपल क्या होता है? The man carrying the bricks is my father. She showed us a plate of scones crammed with cream. प्यारे बच्चों, आप लोग क्लास को नोट करिए, नोट्स बनाइए।
प्यारे बच्चों देख लीजिए, रिवीजन कर लीजिए। Finite verb है जे subject and shows a tense. Finite verb का एक सब्जेक्ट होता है, एक टेंस का पता चलता है। Finite वर्ब किस किस टेंस में यूज होती है? प्रेजेंट और पास्ट। ओके, ध्यान दीजिए, ये सेंटेंस बना हुआ, ध्यान दीजिए, देख लीजिए। The thief escaped again. Thief क्या है? सब्जेक्ट है। थीफ क्या हो गया? सब्जेक्ट है। एस्केप क्या हो गया? Finite वर्ब है। कौन सी? Finite verb. पता चल रहा है क्योंकि यहाँ पर कौन सा टेंस है? मेन वर्ब की सेकेंड फॉर्म लगी है तो सिंपल पास्ट टेंस है। कौन सा है? सिंपल पास्ट टेंस है प्यारे बच्चों। अगला देख लीजिए, Sara is crying with joy. Sara is crying with joy, तो इज लगा है, Finite वर्ब है, पता चल रहा है कि प्रेजेंट टेंस है। कौन सा टेंस है? प्रेजेंट टेंस है। सारा क्या है? सब्जेक्ट है। इज क्या है? Finite वर्ब है। प्यारे बच्चों बात समझ में आई? Finite और इनफाइनाइट। प्यारे बच्चों आज का लेक्चर बहुत ही अच्छा है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Part speech, part of speech में वर्ब का जो चैप्टर है बहुत ही लेंदी चैप्टर होता है, बहुत ही टफ चैप्टर होता है। यदि आप लोग कमेंट करके बताएंगे इसका पार्ट टू चाहिए तो आपको पार्ट टू मिल जाएगा। प्यारे बच्चों लेक्चर को देखिए, नोट करिए, यदि क्लास आपको अच्छी लगी है तो शेयर करें, कमेंट करें। प्यारे बच्चों इसी नाम से अपना टेलीग्राम है। क्या है? टेलीग्राम। यदि आप चाहते हैं कि इस क्लास की आपको पीडीएफ मिल जाए तो आप टेलीग्राम जा कर के ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। Thank you for watching.